नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, और आप सब कैसे हो? मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो आज की मैं वीडियो लाई हूँ जो कि जो लोग पालक नहीं खाना पसंद करते हैं और बच्चे तो बिल्कुल ही नहीं पसंद करते हैं पालक तो अब से खाना पसंद करेंगे क्योंकि हम बदल बदल के हर चीज़, बदल बदल के हम पालक की चीज़ें बना बना के खिलाएँगे तो सब पसंद करेंगे पालक को। तो आज मैं ऐसी ही चीज़ बनाने वाली हूँ। तो पालक हमने ली है, पत्ते पालक के लिए हैं और उनको काट लिया है चाक हमने और काटने के बाद धो लिया है और धो के और फिर हम ये दूसरा पानी डाल रहे हैं उसमें। तो हम हम क्या करेंगे हमको उबालना है पालक को तो इसलिए पालक के ऊपर तक पानी आना चाहिए। ये तो हमारी पालक अच्छे से गल गई है, अच्छे से उबल गई पालक और गल भी गई अच्छे से। तो अब हम है ना निकाल लेंगे इसे। अगर आप छन्नी में छानना चाहें तो छन्नी में आप छान सकते हैं, और नहीं तो मेरी तरह भी आप झारे से भी ले सकते हैं इसे। लेकिन ये पानी फेंकना नहीं है जो पालक उबली हुई हुआ पानी। तो ये हम आटा गूँदने में भी ले सकते हैं, सब्ज़ी में, दाल में, जिसमें भी आप डालना चाहें उसमें काम में यूज़ में ले सकते हैं आप। अब ये मैं पालक डालूँगी इसमें आटे में। थोड़ा ठंडा होने के बाद डालिएगा, नहीं तो आपका हाथ जल जाएगा आटा गूंदेंगे तो आप। तो इसलिए ठंडे ये डाल देंगे। ये एक कटोरी मैंने आटा लिया है छना हुआ और उसमें ही मैं ये पालक डालूँगी अब। तो एक एक मुट्ठी पालक काफ़ी रहती है, ज़्यादा पालक नहीं डालनी है हमें आटे में। यूँ मानिए कि आप या तो एक नाप बना लीजिए कि आप एक कटोरी आटा है गेहूँ का, एक कटोरी आटा है तो एक कटोरी ही आप पालक ले लीजिए। इस तरीके से आप नाप बना लीजिए। तो ये पालक हम इसमें डाल देंगे आटे में और अब मसाले हम डालेंगे। हल्दी, ये मिर्ची, हल्दी थोड़ी सी और मिर्ची हम पिसी हुई लाल मिर्ची डालेंगे हम। लेकिन मिर्ची क्या है कि हमें थोड़ी ज़्यादा ही ले डालनी है, क्योंकि हम जब पूड़ी तलते हैं ना तो उसका मिर्ची का असर है ना, तीखापन कम हो जाता है, तो इसलिए थोड़ी मिर्ची ज़्यादा ही लगेगी इसमें। और नमक स्वाद अनुसार और एक चुटकी जीरा पिसा हुआ डाला हमने। और अगर आप ही गरम मसाला खाते हो तो थोड़ा सा गरम मसाला भी आप डाल सकते हैं। और अच्छे से ये मसाले डाल के अच्छे से मिला लेंगे। और ये मोयन हमने डाला है, दो तीन चम्मच हम मोयन डाल देंगे इसमें। दो से तीन चम्मच हमें मोयन डालना है ताकि हमारी पूरी खस्ता बने, इसलिए डालना ज़रूरी। अभी आटा इस तरीके से हमने गूंद लिया है, हमें ना टाइट आटा चाहिए, ना ही ज़्यादा पतला, ना ज़्यादा ढीला होना, ठीक डो होना चाहिए। तो इस तरीके का आटा गूंदिए, जैसे हम नॉर्मल पूरी का बनाते हैं वो थोड़ा सा ढीला रहता है। हम हम तो ये वाला आटा क्या हमें थोड़ा, क्योंकि हम पालक की बना रहे हैं ना तो इसलिए हमको क्या है कि थोड़ा सा, क्योंकि अगर आप थोड़ा सा टाइट गूंदना है हमें, इस तरीके का ठीक डो बनाना है। और ये लोई हमने इस तरीके की इतनी बड़ी लोई ली है। अगर आप, आपके हिसाब से आप छोटी बड़ी जैसी भी बनाना चाहते हैं उस हिसाब से लोई ले सकते हैं। मैं मीडियम बना रही हूँ, मीडियम साइज़ की, तो इसलिए मैंने इतनी बड़ी लोई ली है। और अब ये बेलेंगे हम, ना ही कोई सूखा आटा लगाने की ज़रूरत है हमें और ना हमें तेल लगाने की ज़रूरत है। हमने आटा ही इतना अच्छा गूंदा है कि ज़रूरत ही नहीं है हमें कुछ लगाने की, ना सूखा आटा ना तेल। ऐसे ही अच्छी गूंदा जाए, ऐसे ही अच्छी बेला जाएगी पूड़ी, बिल्कुल नहीं चिपकती है चकले पे। ये देखिए बिल्कुल नहीं चिपकी है। और इस तरीके की पूड़ी बना लीजिएगा, जिस तरीके की हम नॉर्मल पूड़ी बनाते बस उसी तरीके से आप बना लीजिएगा। ये सब सारी ऐसी बना के रख लीजिए। ये देखिए सब बन गई है हमारी, अब तलेंगे। अब ये हमारा तेल गरम हो गया, ये देखिए डो मैंने डाला था थोड़ा सा, तो ये ऊपर आ गया तैर के। अब हम आँच मीडियम रखेंगे आँच को, ज़्यादा तेज़ भी नहीं करनी है, ज़्यादा धीमी भी नहीं करनी है। ये अब ये पूरी हम तल लेंगे। ये ये फूल के आ गई ऊपर देखिए, अब हम इसे पलट देंगे और ये हो गई है देखिए, है ना। इस तरीके से थोड़ी सी आप थोड़ी सी डार्क और तल लीजिए तो और ज़्यादा ज़्यादा करा वो हो जाएगी, कुरकुरी टाइप हो जाएगी फिर वो। आपके हिसाब से आप जैसी खाना पसंद करते हैं। अगर आपको ज़्यादा मतलब चाहिए तो कुरकुरी टाइप, अगर करारी टाइप चाहिए तो आप करारी उस हिसाब से तो थोड़ी सी आप और ज़्यादा उसे तल लीजिए तो करारी बन जाएगी। और अगर ऐसी चाहिए तो ये खस्ता टाइप ऐसी बना लीजिए, नहीं तो। तो आपके हिसाब से जैसी आप खाना पसंद करते हैं। ये और मैं बता देती हूँ, मैं और बना के चार पांच बना के बता देती हूँ आपको। ये देखिए, ये डाल देंगे हम तेल में पूरी, ये फूल के ऊपर आ गई है, पलट देंगे। और अब ये देखिए ये हो गई है, निकाल लेंगे। ये सारी हो गई हमारी खाने के लिए तैयार है।
palak masala khasta puri. तो इस तरीके से आप आप टिफ़िन में भी ले जा सकते हैं, ब्रेकफास्ट में और Dinner में भी आप ले सकते हैं, Lunch में ले सकते हैं, सफ़र में भी ले जा सकते हैं आप। तो अगर आपको ज़्यादा कुछ नहीं ले जाना है तो आप इस तरीके से आप palak masala khasta puri बना के भी ले जाएँगे ना तो भी आपको मतलब अच्छा मज़ा आ जाएगा, आप सफ़र में अच्छा लगे, रहेगा आपको। तो आप इस तरीके से आप एक चीज़ भी बना के ले जाएँगे तो भी आपको सफ़र में अच्छा रहेगा। और चाहो तो आप इसके साथ आप अचार वगैरह भी ले जा सकते हैं रख के सफ़र में। तो फ्रेंड, ये थी आज की मेरी palak masala khasta puri की वीडियो। तो मेरे चैनल पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगली बार फिर मिलते हैं एक ऐसी दिलचस्प वीडियो के साथ। Bye bye.